हेलो दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो के जो नोटिफिकेशन है वो मिस ना हो। तो एज यूजुअल हमेशा की तरह आज का वीडियो भी एजुकेशनल पर्पज़ के लिए मैं बना रहा हूं। तो आप लोगों को यदि स्टॉक मार्केट के अंदर प्राइस एक्शन सीखना है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। यदि आपको इसके बाइंग लेवल ही देखने हैं तो आप इस वीडियो को अवॉइड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले तो मैं देखिए आप लोगों को बताऊंगा कि हमेशा की तरह सबसे पहले मैं क्या करूंगा, वीकली चार्ट जो है वो ओपन करूंगा, क्योंकि डेली चार्ट के अंदर जो पिक्चर है उसके बजाय अपने क्या करते हैं, वीकली चार्ट को ओपन करते हैं। अब यहाँ अपने एक काम करते हैं, सबसे पहले तो इसको जूम कर लेते हैं और उसके बाद अपने इसके अंदर सारे लेवल जो है वो क्लियर कर देते हैं, ताकि आपको इसके प्राइस एक्शन को समझने में क्या है कोई भी दिक्कत नहीं हो। तो यहाँ देखिए एकदम मैंने क्या कर दिया, इसको क्लियर कर दिया है। अब यहाँ मैं आप लोगों को सबसे पहले तो ये चीज़ सिखाना चाहूँगा कि देखिए स्टॉक जो है यहाँ इसने ये हाई बनाया, ठीक है, वीकली चार्ट के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। उसके बाद इसने ये हाई बनाया, उसके बाद इसने ये हाई बनाया। अभी यदि आप देखेंगे तो इस हाई के ऊपर ये चला गया है और कंटिन्यू बार बार यहाँ से सपोर्ट ले रहा है। यहाँ तक क्लियर है। और यदि आप लो देखेंगे तो देखिए लोअर लोज, लोअर लोज, नया लो जो है वो बनाता जा रहा था। यहाँ पर भी लो बनाया, यहाँ पर एक और लो बनाया, उसके बाद इसने ट्रेंड जो है वो चेंज कर लिया। तो इसको आप इस तरह से कह सकते हैं कि यहाँ से इस तरह से गिरावट हुई, स्टॉक वापस ऊपर गया, फिर वापस से गिरावट हुई, फिर ये स्टॉक ऊपर गया और फिर ये इसने ये वाला लो बनाया और उसके बाद ये अगेन इस हाई को ब्रेक करके अभी क्या कर रहा है, इसका सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। और आने वाले टाइम में अब अपने क्या है, इस लेवल का तो वेट करेंगे नहीं, क्योंकि इस लेवल का वेट करेंगे तो हम काफ़ी लेट हो जाएंगे। यहाँ आप कुछ क्वांटिटी के साथ मेरे अकॉर्डिंग देखिए, आपको मेरे कहने से बाइंग नहीं करनी है, आप इसके प्राइस एक्शन को समझिए, इसके फंडामेंटल को देखिए। इसने लास्ट लगभग देखिए यहाँ ये प्राइस था तो यहाँ पर भी यही प्राइस था, ठीक है। तो 2022 के अंदर भी करीब करीब यही प्राइस था। तो यहाँ डेढ़ साल से इसने कोई पॉजिटिव रिटर्न नहीं दिया अभी तक। तो अब क्या है, मुझे ये लगता है कि अपसाइड के लिए ये तैयार है। तो चलिए और कुछ जो पैरामीटर हैं उनके साथ भी अपने इसको वेरीफाई करते हैं कि क्या वाकई में ये अपसाइड दिखा सकता है क्या। तो देखिए हमेशा की तरह मैं क्या करता हूँ, फिबोनाची यूज करता हूँ। तो देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक जब ये डाउन आया तो स्टॉक ने क्या किया, 0.5 के ऊपर, 0.6 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दी। दोबारा यदि अपने देखें तो इसने नया लो बनाया, ये वाला लो बनाया और हाई जो था प्रीवियस हाई ये था। उसके बाद भी यदि आप देखेंगे तो 50% के ऊपर गया नहीं और अभी क्या है 50% के ऊपर ट्रेड कर रहा है, लेकिन 0.6 के ऊपर अभी तक ये आया नहीं है। तो अपने क्या करते हैं, इस लेवल को मार्क कर लेते हैं।
यहाँ जो लेवल है ये अपने 0.6 का लेवल है। और बैक टेस्ट में यदि आप देखेंगे, हिस्ट्री में देखेंगे तो देखिए इस चार्ट को मैं आपको पीछे दिखा, पीछे लेकर चलता हूँ। देखिए यहाँ से इसने सपोर्ट लिया, तो अभी क्या है, स्टॉक ने इस लेवल को ब्रेक नहीं किया है, तो ये रेजिस्टेंस बना हुआ है। और यहाँ यदि आप देखेंगे कि 0.6 का जो है फिबोनाची 0.6 का भी रेजिस्टेंस बना हुआ है। अब इस लेवल को जैसे ही ये ब्रेक करता है तो इसके अंदर काफी अपसाइड आने की पॉसिबिलिटी है। चलिए एक और इसने लो बनाया, उसमें भी अभी तो क्या ट्रेंड चेंज हो गया, तो अब अपने को नीचे के लेवल देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो इसको अपने हटा देते हैं। एक तो ये वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन हो गया कि अब स्टॉक क्या है, अप ट्रेंड में है, कंफर्म हो गया, बड़े टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग कंफर्म हो गया। तो अब अपने क्या करते हैं, इसमें छोटे टाइम फ्रेम में चलते हैं डेली चार्ट में। तो डेली चार्ट में आप लोगों को मैं एक चीज दिखाना चाहूंगा। तो यहां से देखिए ये स्टॉक क्या है, यहां से लेकर यहां तक आप देखेंगे तो बार बार क्या है, इस लेवल का रिजेक्शन ले रहा है। देखो आप इसको ऐसे समझिए कि स्टॉक क्या है, एक लेवल को फॉलो कर रहा है। मैं आपको ऐसे समझाता हूं। देखिए यहाँ से ये नीचे गया, अपसाइड दिखाई, फिर से टकरा के नीचे आ गया, फिर ये ऊपर गया, फिर टकरा के नीचे आ गया, फिर क्या है इसने अपसाइड दिखाई है, लेकिन अभी क्या है इसका जो ब्रेकआउट है वो नहीं आया है। आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं, आने वाले टाइम में मुझे लगता है ये काफ़ी अच्छा मूव दिखाने वाला है। और एक लेवल और बताता हूँ आपको, ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक, क्योंकि लेटेस्ट में क्या हुआ है, ये देखिए लेटेस्ट में क्या हुआ है कि स्टॉक ने यहाँ से जो रिजेक्शन दिया है उसके बाद ये क्या है, इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहा, 0.6 का लेवल है। अब अपने इसको वीकली चार्ट में देखेंगे तो और अच्छे से आपको समझ में आएगा। ये देखिए तो स्टॉक बार बार एक तरह से यहाँ से रिजेक्शन लिया, 1 2 और 3, तीन बार इसने रिजेक्शन ले लिया। और अब यदि इस लेवल को ब्रेक करता है, कौन सा लेवल है ये भी देख लेते हैं, ये वाला, ये वाला लेवल यदि ब्रेक करता है और इसको यदि अपने शिफ्ट कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ शिफ्ट करने के बाद आपको पता लगेगा कि ये लेवल जो है ब्रेक होगा तो आपको एक अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। और यहाँ से आपको एक इस तरह से पोल एंड फ्लैग, ये फ्लैग बन रहा है इस तरह से, और ये बना हुआ है पोल।
जिनको नहीं पता है, पोल और फ्लैग पैटर्न, ये जो है ये फ्लैग बन गया और ये आपका पोल बन गया। तो इसका जो टारगेट होगा ना, तो ये पोल की जो हाइट है इतनी ही हाइट आपको ऊपर देखने को मिलेगी यदि इस लेवल को इसने ब्रेक कर दिया तो, ठीक है। तो इसलिए क्या है, बड़े टारगेट के लिए आपको क्या है वेट करना पड़ सकता है। स्टॉक काफ़ी अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके फंडामेंटल आप देखेंगे तो स्टॉक के अंदर कोई कमी नहीं है। तो उम्मीद करता हूं आज का ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी कुछ सिखाएगा। और वीडियो यदि अच्छा लगा दोस्तों तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं इसी तरह के और एजुकेशनल वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।